है दोस्तों मैं आपका दोस्त राहुल रात के करीब बार अब बच चुके हैं आज फिर एक बार आपके सामने यूटूब लाइब में हाजिर हूँ सर हमारे दोस्त राहुल गापता हो गया है गायब हो गया मतलब सर कुछ भी करके हमारे दोस्त को ढूण लीजिए यार सच कहूं तो मुझे उस पोलिस वाले पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं हम वहां जाएंगे पर अपनी सुरक्षा का पूरा ध्यान रखेंगे इस कहानी के लेखक है संजय कामले राहुल राहुल कहां हो तुम तुम मुझे तुम मुझे छोड़कर कहां चले गए राहुल यह यह लाइट को क्या हुआ शायद कहीं पर शॉर्ट सर्किट हुआ होगा इसीने पूरे इलाके की बिजली चली गई है यह क्या हो रहा है और यह जगह कौनसी है यह क्या है यह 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 कर दो कर दो कर दो सुनेना इतनी डर गे थी कि वो एक दम से बिट पर उठकर बैठ गई डर के कारण उसके दिल की धड़कन काफी तेज हो गई थी कितना अजीब डरामना सपना था खुद से बात करते हुए उसने अपना सर पकड़ा शायद राहूल के बारे में ज्यादा सोचने की वज़े से उसे ऐसे हजीब हजीब सपने आ रहे थे लंबी सांस लेते हुए उसने खिड़की की तरफ देखा और सन रहे गई डर के मारे उसकी आवाज ही दब गई वो डिजिटल गैमरा खिड़की में उसकी बिलकुल पास रखा हुआ था सड़क की दूसरी तरफ मैकडॉनल्ड से कुछ बर्गर और आइसक्रीम लेकर दोड़ता हुआ वे एक सड़क की इस तरफ आ गया सबके हाथ में एक-एक बर्गर और आइसक्रीम देखते हुए उसने सुनैना की तरफ देखा वो चुप-चाप आगे बंद करके बैठी रही थी उसने कुछ भी खाने के लिए पहले ही मना किया था बर्गर का एक बड़ा से निवाला खाते हुए अतुल ने सुनैना से पूछा पर वो डिश्रल केमरा का है कल रात देखा वो जीब सा सपना सुनैना ने अपने दोस्तों के साथ शेयर किया सुनैना के बाद धान से सुनते हुए अतुल ने पुछा मतलब तुमने जो पहले देखा था, वो सपना था, या दूसरी बार देखा था, वो सपना था, या दोनों बार तुम सपने में ही थी, क्योंकि अगर कैमरा तुमने अपने हाथों से टेबल पर रखा था, तो वो तुम्हारे घर में कहीं पर तो होना चाहिए था, तो गायब क के बारे में पूछने के लिए उस इंस्पेक्टर ने किसी को कॉल किया था क्या उसके बात सुनकर सभी ने नामे गर्दन हिलाया आगे की सेट पर आखे बंद कर बैठी सुनैना नराज होकर बोली यार सच कहूं तो मुझे उस पूलिस वाले पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं ने की कोचिस भी करेंगा सुनैना की उधासी भरी आवाज सुनकर सचिन ने कहा Yantra Koda ननाहों को ने की कोशिस करें थो ठीकाने है नो सचिन की बात सुनकर ठोड़ा घुसा हुए और सुनैना को उसका आईडिया पसंद आया जट से अपनी आखे खोली और पीछे मुड़कर देखते हुए सचिन से पूछा पर वो कैसे? सुनेना, इसके साथ तू भी पागल हो गई है क्या? हम सब रात उस जगा जाएंगे और राहूल की तलाश करेंगे सचिन की बात सुनकर राधिका ने घुस्से में आग भबूला होते हुए जोर से सचिन का हाँ दबाया हाँ, ताकि वो भूत हमें भी गायब कर दें हना, बड़ा ही बेतु का आइडिया है विवेक दुबारा घुस्सा हुआ विवेक की बात सुनकर राधिका ने कहा मुझे लगता है विवेक ठीक ही कह रहा है हमें उसकी बात मान लेनी चाहिए चाहे तो हम दुबारा से पुलिस स्टेशन में जाकर उस इंस्पेक्टर से रिक्वेस्ट कर सकते हैं क्योंकि ये पुलिस का काम है राधिका के बात सुनकर सचिन ने उसे समझाया सचिन के बात सुनकर एक दम से चुप हो गई सचिन ने दुबारा अपने दोस्तों की तरफ देखकर कहा हम वहां जाएंगे पर अपनी सुरक्षा का पूरा ध्यान रखेंगे हमारे साथ मूबाइल तो हो गा ही साथ ही दो एक्ट्रा कैमरे और या फोन जिससे कॉन्फरेंस कॉल में हम सभी एक दूसरे से कनेक्ट रहेंगे साथ ही कुछ और चीज लेकर जाएंगे सचिन के बात संकर अतुल ने पूछा पर उससे क्या होगा अपने दोस्तों के तरफ देखते हुए सुनायना ने कहा इससे हमें ये पता चलेगा कि आखिर उस जगा होता क्या है सच कहा हमें ये नहीं पता कि कितने लोग आज तक वहां से गायब हो गया है हम इस बात को आज तक एक मंद गणंद कहानी के रूप में देखते थे पर आज हमारा दोस्त सच मुझ गायब हो गया है सचिन को बीच में रोकते हुए राधिका बोली I'm sorry यार पर मैं नहीं आ सकती आप लोगों को मेरे पापा के बारे में पता है न राधिका ने इंकार किया क्योंकि उसके पापा रात भर बाहर रहने की अजाज़त नहीं देने वाले थे उसके तरफ देखते हुए सुनैना ने कहा कोई बात नहीं राधिका हम समझ सकते हैं सभी की ओर देखते हुए सचिन ने कहा विवेक थोड़ा परिशान हो गया उसने सब की ओर देखते हुए कहा अगर राहूल को ढूढ़ना ही है तो रात को ढूढ़ने की क्या जरूरत है हम दिन में भी उसे ढूढ़ सकते हैं न इस घर का पहला नियम है जो जिस वक्त गायब हो गया है उसे उसी वक्त ढूढ़ने पर ही मिल सकता है सुनेना की बात सुनकर विवेक हामोश हो गया दूसरे दिन पुलिस की वैन उसी बंगले की बाहर खड़ी थी ड्राइवर सिट पर बैठा हवलदार गाड़ी की खुली खिरकी से ही बंगले के भीतर जाते हुए इंस्पेक्टर साहब और दू हवलदारों को देख रहा था पुलिस की टीम उस बंगले का मौइना करने पहुची थी पूरा बंगला चान मारा एक एक रूम एक एक कोना अच्छी तरह से देख लिया काफी अचीब सी जगा थी किसी खाली कमरे के भीतर ना खुनों के खरोचों की निशान कुछ आधी जली मुंबत्तिया दिवारों के उपर अजीब से धरावनी आकरतिया जैसे किसी शैतानी ताकत की होने की चिन्ने लग रहे थे पूरा बंगला अच्छे से देख लिया पर राहुल के होने का कोई सुराख नहीं मिला लेकिन एक बाद जरूर इंस्पेक्टर साहब और उनके हवालधारों ने महसूस की उस बंगले के भीतर किसी के ना होकर भी होने की मौजूद की उन्हें साफ साफ महसूस हो रही थी वो अकेले किसी भी कमरे में जाते हैं तो उन्हें साफ साफ महसूस होता था कि उनके पीछे भी कोई आ रहा है मगर पीछे देखने पर कोई नहीं होता कमरे में सन्नाटा होने के बावजूद किसी के होने का हैसास बल बल हो रहा था बाहर सूरज की आग उगलती कड़ी धूब होने के बावजूद भीतर एक अजीब सी ठंडक शरीर महसूस कर सकता था काफी देर तफ्तीश करने के बाद इंस्पेक्टर और कॉंस्टेबल बंगले से निकल कर पास में ही खड़े पुलिस वैन के पास पहुचे दुबारा पीछे मुड़कर बंगले की थरफ देखते हुए कॉंस्टेबल ने कहा साहब ये जगा कुछ अजीब सी लग रही है इस बंगले की भीतर कुछ भी सामान्य सा नहीं लग रहा था कॉंस्टेबल की बात सुनकर इंस्पेक्टर साहब ने भी उस बंगले पर नसर डाली सही कहा मैंने इस बंगले की पूरी हिस्ट्री पता कर ली है किसी दिन इत्मी नावन से बात करेंगे गारी के स्टार्ट करते हो एक कॉंस्टेबल ने पूछा पर कब बताएंगे साहब अगर दुबारा कोई गायब हो जाता है सहाब उस दिन बताएंगे हवलदार की बात पर सभी ठाका मार कर हसने लगी और उनकी पुलिस वैन जंगल के विराने में बसे उस बंगले के गेट से बाहर निकल कर सुनसान रास्टे से गसरने लगी गाड़ी से ही उस बंगले की तरफ जहांकते हो इंस्पेक्टर सहाब बोले थद है यार ये भूत इतने विराने में सननाटे में इंसानों से दूर रहते हैं फिर भी इंसान उन्हें ढूंडते हुए यहां तक पहांच जाते हैं अब हम बेवकुफ किसे कहें भूत को या ऐसे इंसान को सर ये भूत बगरा को तो मैं नहीं मानता मुझे नहीं लगता किसी भूत के चक्कर में वो लड़का गायव हो गया है मतलब मुझे लगता है उस मैना के चक्कर में तीन लड़कों ने अपने साथी लड़के को मार कर उसकी लाश को इसी जंगल में कहीं पर फेक दिया होगा हवलदार की बात सुनकर इंस्पेक्टर सहाब तोड़े हैरान हो गए उन्होंने दोबारा हवलदार से पूछा यह भी हो सकता है बैसे यह मैना कौन है और उसका इस केस के साथ क्या कनेक्शन इंस्पेक्टर सहाब की तरफ दिखते हुए धीनी आवाज में हवलदार ने मुस्कुराते हुए खा सहाब वही सबसे खुबसूरत लड़की सुनेहरे रेशमी बाल चांदी की तरह बेदाग गुरा रंग वही जो नीली जेन्स और जामुनी रंग का शट पहन कर आपके सामने वाली कुर्सी पर बैठी थी जो अपना सर पकड़ कर फूट फूट कर रो रही थी वही जो अपने दोनों हाथ आपके सामने जोड़कर अपने दोस्त को ढूनने के लिए भिंती कर रही थी ड्रैवर की बात सुनकर इंस्पेक्टर साहब को सब कुछ याद आ गया हवलदार की दरफ देखते हुए उन्होंने कहा अरे हवलदार जी उसका नाम मैना नहीं नैना मेरा मतलब सुनैना है सब बाते करने में मशहूल थे और उनकी घाड़ी धीरे धीरे जंगल के डरावने महावल से बाहर निकलने लगी इधर सब दोस्तों ने तयारी पूरी कर ली थी यह कहानी आपको अच्छे लगी हो तो हमें सब्सक्राइब करें हमारा इंस्टाग्राम और फेस्बुक पेज जरूर फॉलो करें अगर आपके पास ऐसी ही कोई कहानी हो तो हमें कमेंट बॉक्स में भेजें हम कोशिश करेंगे कि अगली अनिमेटेड स्टोरी आपके होगी